अपने अदम्य साहस की बदौलत पाकिस्तानी फौज को मौत के घाट उतारने वाले परमवीर चक्र विजेता नायक जदुनाथ सिंह का आज शाहजहांपुर में उनके गांव में ही शहीदी दिवस मनाया गया। इस दौरान राजपूत रेजिमेंट के सैनिकों और अधिकारियों ने गांव पहुंचकर उन्हें श्रद्धांजलि दी। दरअसल परमवीर चक्र विजेता शाहजहांपुर के कलान ब्लॉक के खजूरी गांव के रहने वाले थे। 21 नवंबर 1916 को जन्मे नायक यदुनाथ सिंह फतेहगढ़ राजपूत रेजिमेंट में नायक के पद पर भर्ती हुए थे। 6 फरवरी 1948 में जब वह जम्मू कश्मीर में नौशेरा सेक्टर पर अपनी सैनिक चौकी की रक्षा कर रहे थे, तभी पाकिस्तानियों ने चौकी पर हमला कर दिया। यदुनाथ सिंह ने अकेले ही पाकिस्तान के कई फौजियों को गोलियों से ढेर कर दिया। कई गोली लगने के बाद उन्होंने पाकिस्तान के और कई सैनिकों को मार गिराया। बाद में गोलियों से छलनी होकर वह शहीद हो गए। मरणोपरांत उन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। आज उनकी शहीदी दिवस पर राजपूत रेजिमेंट के आर्मी अफसर और सैनिक उनके गांव पहुंचे। यहां उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। इस दौरान उनकी शहादत में सैनिकों ने गीत भी प्रस्तुत किए। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि सेंटर कमांडेंट का कहना है कि देश के युवाओं को नायक यदुनाथ सिंह से प्रेरित होकर सेना में शामिल होकर देश की सुरक्षा के लिए आगे आना चाहिए, क्योंकि ऐसे ही वीर सैनिक लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बनते हैं। इतना ही नहीं, शहीदों की याद में जोधपुर में एक शहीद स्मारक बनाया जा रहा है, जिसमें शहीदों के गांव की एक एक मुट्ठी मिट्टी उसकी नींव में डाली जाएगी।
आ, आज हम सब यहाँ एकत्रित हुए हैं नायक जदुनाथ सिंह परमवीर चक्र विजेता के शहादत दिवस को मनाने के लिए। आज ही के दिन that is 6 फरवरी 1948 में उन्होंने एक पोस्ट जो कि नौशहरा सेक्टर में है, ताएदार कहते हैं उसे, उसको पाकिस्तानी हमले से बचाते बचाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दी थी। जो नायक जदुनाथ सिंह और उनके साथ उनके साथियों ने किया वो हमारे लिए आज भी राजपूत रेजिमेंट, रादर मैं ये कहूँगा कि ना ही राजपूत रेजिमेंट बल्कि पूरी भारतीय सेना के लिए एक प्रेरणा का स्रोत है। और आज हम इस धरती पे खड़े हैं, अपने आप को भाग्यशाली मानते हैं और आज हम प्रेरित होकर ही वापस जाएंगे कि इन वीरों ने जो अपने समय में किया, हम उस प्रथा को, उस मोटिवेशन को बनाए रखें और आने वाले समय में अपने देश का नाम हमेशा ऊंचा रखें। मैसेज मेरा गाँव वासियों को ये है कि आपके गांव ने पूरे हिंदुस्तान को एक आइकन दिया, एक प्रेरणा का स्रोत दिया है। हम आपको मैसेज देने की जगह हम आपसे मैसेज लेने आ रहे हैं, आपके पास प्रेरित होने के लिए आ रहे हैं और आप लोग भी बढ़ चढ़कर देश की सेवा में आप हिस्सा लीजिए, चाहे सैनिक बनकर, चाहे देश की डेवलपमेंट करने के लिए जो भी काम कर रहे हैं उसको बिल्कुल सच्चे मन से करते रहिए। हम आपके अत्यंत आभारी हैं। Thank you.
मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं एक रिटायर्ड अधिकारी हूँ सोलह राजपूत रेजिमेंट से, और हमारी जो मुहिम है ये शौर्य भारत यात्रा है, जिसके अंतर्गत हम जो हमारे परमवीर चक्र से सम्मानित, महावीर चक्र से सम्मानित, या यूँ कहूँ कि तमाम वीर चक्र से सम्मानित जो हमारे शहीद हैं, हम उनके जन्मभूमि जाकर उनकी शौर्य गाथा को हम सुना रहे हैं और हम उसको अपने शौर्य भारत यूट्यूब चैनल के ऊपर हम उसको डाल रहे हैं। हमारा उद्देश्य है कि हम उन वीरों की उस गाथा को इस देश के तमाम नौजवानों तक पहुंचाएं और उनको, जिससे कि वो अवगत हों कि उनके जो पूर्वज थे वो किस बहादुरी से लड़े, उन्होंने किस बहादुरी से इस देश की अखंडता को बचाए रखा। साथ ही हम इसमें एक मिशन और है हमारा कि हम शहीदों की जन्मभूमि से एक मुट्ठी मिट्टी लेकर हम जोधपुर में एक शहीद स्मारक बनाएंगे। हमारा जोधपुर में आ, हमारी जो संस्था है वो वहीं पर है, और जब हम शहीद स्मारक बनाएंगे वहाँ पर तो उसकी नींव में हम तमाम शहीदों के घर की मिट्टी उसके नींव में हम रखेंगे। ये हमारा प्रयास है कि हम किस प्रकार से अपने शहीदों को नमन कर सकें, उनको याद कर सकें, उनको श्रद्धांजलि दे सकें। और मेरी जो ये मुहिम है उसका उद्देश्य मैं पहले भी बता चुका हूँ कि कैसे हमारा नौजवान ये जाने कि हमारे देश के महान वीरों ने, हमारे देश के महान सैनिकों ने किस प्रकार से विकट परिस्थितियों के अंदर इस देश की अखंडता को बचाने के लिए अपना सर्वस्व बलिदान कर दिया। ये राष्ट्र उस बलिदान को कभी भूले ना, ये जनरेशन उस बलिदान को कभी भूले ना। हम हमेशा नतमस्तक रहें उन वीरों की शहादत के सामने। यही उद्देश्य के साथ मेरी ये यात्रा है। आज मैं सेंटर कमांडेंट ब्रिगेडियर परमार जी के आ, बुलावे पर यहाँ आया। उनकी बहुत मदद रही हमारी इस आ, पूरी जर्नी के दौरान। आज मैं खजूरी गांव में हूँ, नायक जदुनाथ सिंह जी की जन्मभूमि पर। यहाँ से मैं शौर्य गाथा सुनाऊंगा उनके स्मारक से, उनके घर से, और उसको हम शौर्य भारत यूट्यूब चैनल पर डालेंगे जिससे कि तमाम देशवासी उसको देख सकें। और कल मैं जा रहा हूँ गाजीपुर, और गाजीपुर में एक और हमारे देश के महान शहीद C Q M H Abdul Hamid, parmveer chakr से सम्मानित, उनकी जन्मभूमि से मैं कहानी सुनाऊंगा। तो हर महीने मैं इस प्रकार से देश भर में चलता रहूँगा और तमाम वीरों के घर जाता रहूँगा।
युवाओं के लिए क्या कुछ मैसेज देना चाहेंगे?
मैं युवाओं को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि आप इस देश का भविष्य हैं, आप ऊर्जा से भरे हुए हैं, आप एक सही डायरेक्शन में रहें। एक वक्त आ चुका है कि हम जाति, धर्म, इन सब चीज़ों से उठकर, ऊपर उठकर राष्ट्रहित के बारे में सोचें। आप चाहे फौज में आएँ, चाहे आप किसी भी सर्विस में आएँ, देखिए ज़रूरी नहीं कि आप देश सेवा तभी कर पाएंगे जब आप फौज में हैं। आप सच्चे मन से कहीं पर भी इस राष्ट्र के अंदर राष्ट्रहित का कुछ काम करते हैं, आप देश सेवा कर रहे हैं। तो आप जहाँ भी रहें ईमानदार रहें, ऑनेस्ट रहें, देश के प्रति सोचें, समाज के प्रति सोचें और जात पात से ऊपर उठ के अब देश हित के प्रति सोचने का वक्त आ चुका है। आप अपनी एनर्जी को सही डायरेक्शन में लगाइए, आप अपनी एनर्जी को कंस्ट्रक्टिव डायरेक्शन में लगाइए, आप अपना भी भला करेंगे और पूरे देश का भला होगा।